Hello friends, welcome to Mission Competition. मैं Rahul gupta आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम आपके बीच में हाजिर हैं अपना हिस्ट्री सीरीज़ का नेक्स्ट लेक्चर लेके। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा प्रीवियस लेक्चर था मौर्य काल के ऊपर और अब हमारा नेक्स्ट लेक्चर है मौर्योत्तर काल। तो अब मौर्यों के पतन के बाद जो शासक आए, शासन आया, उनके बारे में हम बात करेंगे। तो इस लेक्चर में आज हम बात करेंगे शुंग वंश, कुषाण वंश, शक शासकों के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो आइए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अब तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें और हर वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दें और प्लीज़ वीडियो के ऊपर कमेंट दें, अपना फीडबैक हमें ज़रूर बताएं। ओके, और हमारे साथ व्हाट्सएप पे जुड़ने के लिए, इंस्टाग्राम पे जुड़ने के लिए, फेसबुक पे जुड़ने के लिए मैं सभी का लिंक दे दूंगा वहाँ पे। आप लोग आके हमसे इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप हर एक जगह आप जुड़ सकते हैं। और हमारे कंटेंट और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमें वहाँ डायरेक्ट मैसेज हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमने बात किया है, हम आज बात करेंगे शुंग वंश, जिसका, जिनका कार्यकाल था एक सौ पचासी बीसी से तिहत्तर बीसी तक, कण्व वंश जिनका कार्यकाल था पचहत्तर बीसी से तीस बीसी तक, और कुषाण वंश जिनका शासनकाल था पचास बीसी से दो सौ पचास बीसी तक। ठीक है दोस्तों, आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे अभी शुंग वंश से। तो दोस्तों, शुंग वंश, इस वंश के संस्थापक पुष्यमित्र शुंग थे या ब्राह्मण जाति का था। या आप जान लें, पुष्यमित्र शुंग जो थे वो ब्राह्मण जाति के थे। इसने सफल विद्रोह के द्वारा अंतिम मौर्य शासक बृहदत्त की हत्या कर इस वंश की नींव डाली थी। तो इन्होंने अंतिम मौर्य शासक बृहदत्त की हत्या करने के बाद शुंग वंश की नींव डाली। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ देखिए, मालविका अग्निमित्रम के अनुसार पुष्यमित्र शुंग ने विदर्भ के राजा अग्रसेन को पराजित किया था। पुष्यमित्र ने सेनानी की उपाधि भी धारण की थी। मतलब मालवा, मालविका अग्निमित्रम के अनुसार, ठीक है, जो पुष्यमित्र शुंग जो हैं, इन्होंने विदर्भ के राजा को जो पराजित किया, उसके बाद इन्होंने सेनानी की उपाधि धारण की। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। इनकी, इसने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र बनाई थी, जैसे कि मौर्य शासकों की थी वैसे इसने भी उसको ही कंटिन्यू रखा। शुंग काल में, आई एम सॉरी यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, शुंग काल में संस्कृत भाषा का पुनरुत्थान हुआ। इसके उत्थान में महर्षि पतंजलि का विशेष योगदान था। इस काल में जो है दोस्तों पुनरुत्थान, दैट मीन्स कि संस्कृत लैंग्वेज जो है वो बिल्कुल अपने पीक पे आ गई, बिल्कुल चरम पे आ गई और इसका काफ़ी ज़्यादा प्रयोग होने लगा। और इसमें जो मेन जो ज-, योगदान रहा वो महर्षि पतंजलि का था। वो इससे, इस काल से वो बिलोंग करते हैं, शुंग काल से, ठीक है। चलिए, धनदेव का अयोध्या अभिलेख पुष्यमित्र द्वारा दो अश्वमेघ यज्ञ कराने की जानकारी देता है। यह अश्वमेघ यज्ञ पतंजलि ने संपन्न कराए थे। तो धन्यदेव जो है ये राजा थे गुजरात के, इनके अभिलेख के अनुसार पुष्यमित्र ने जो है दो अश्वमेघ यज्ञ करवाए थे और इस अश्वमेघ यज्ञ को संपन्न करवाया था किसने? महर्षि पतंजलि ने। करेक्ट। चलिए, ये बहुत बार क्वेश्चन भी आया है तो आप लोग इसे ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पुष्यमित्र शुंग, इनका बेटा था अग्निमित्र, ओके, और अग्निमित्र का बेटा वसुमित्र और वसुमित्र का बेटा देवभूति मित्र। तो ये पुष्यमित्र शुंग का बेटा अग्निमित्र, अग्निमित्र का बेटा वसुमित्र, वसुमित्र का बेटा देवभूति मित्र, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, कालिदास ने पुष्यमित्र शुंग के बेटे अग्निमित्र के ऊपर मालविका अग्निमित्रम नामक एक किताब लिखी है चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम में, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, जो इस बुक की जो मेन फीचरिस्टिक्स थी, जो इस बुक की खासियत थी, इस बुक की खासियत ये थी कि जो ये जो मालविका और अग्निमित्र, ये जो मालविका अग्निमित्रम जो है, जो कालिदास ने ये बुक लिखा है, ये मालविका और अग्निमित्र ये दो जन है। मालविका एक लड़की का नाम है और अग्निमित्र तो अग्निमित्र है ही, तो इनके प्रेम कहानी के ऊपर ये बुक लिखी गई है, ठीक है दोस्तों। तो मालविका अग्निमित्रम में अग्निमित्र के अमात्य परिषद का भी उल्लेख मिलता है। अग्निमित्र ने एक अमात्य परिषद का स्थापना किया था, इस बुक में उसका भी उल्लेख मिलता है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट वंश है कण्व वंश। तो दोस्तों ये छोटे-छोटे वंश हैं, इनमें कुछ ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, कुछ ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, जितना हमें जानने की जरूरत है बस मैं उतना ही बता रहा हूँ, ताकि अ, वीडियो ज़्यादा आपको लेंदी ना हो, वीडियो हेक्टिक ना लगे और हम सीधे पॉइंट टू पॉइंट बात करें एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। वीडियो अगर आप लोगों को अब तक अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल अगर नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल भी सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा है कण्व वंश। इनका जो शासनकाल रहा है वो 75 से लेके 30 ईसा पूर्व तक, ओके। तो वसुदेव ने 75 ईसा पूर्व में कण्व वंश की स्थापना की, ठीक है दोस्तों, ओके। अब देखिए इस वंश में केवल 4 शासक ही हुए हैं, ओके। कौन-कौन है वो? वो हैं वसुदेव, उनके बाद भूमिमित्र, उनके बाद नारायण और उसके बाद सुमन। इन्होंने 30 ईसा पूर्व तक शासन किया। अंतिम शासक सुसुर मन की सातवाहन शासक भीमुक ने हत्या कर इस वंश का अंत कर दिया, ओके। तो जो अंतिम शासक था सुसुर मन, इसकी सातवाहन शासक सिमुक ने हत्या करके इस वंश की अंत कर दिया इसने, शिमुक ने, ठीक। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम आगे। हमारा नेक्स्ट जो वंश है वो है शक।
तो शकों की पांच शाखाएं थीं, ये आप जान ले दोस्तों। शकों की जो है वो पांच शाखाएं थी, प्रत्येक शाखा की राजधानी भारत व अफगानिस्तान में इन लोगों ने अपना सिचुएटेड कर रखा था। ठीक है, अब देखिए इनकी राजधानी कहाँ कहाँ थी, ये जानने वाली बात है। तो इनकी पहली राजधानी जो थी वो तो अफगानिस्तान में थी, ठीक है। दूसरी शाखा पंजाब क्षेत्र संबंधित थी, जबकि तीसरी शाखा मथुरा में, चौथी शाखा पश्चिम भारत में। ठीक है, शकों की पांचवी शाखा ने ऊपरी दक्कन पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर रखा था। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पे जो कुछ जानने वाली बात यह है, कहा जाता है कि लगभग संतावन से अंठावन ईसा पूर्व में उज्जैन के राजा ने शकों से युद्ध किया, उन्हें पराजित किया और उन्हें बाहर खदेड़ दिया। ठीक है, किसने? उज्जैन के राजा ने शकों को पराजित करके बाहर खदेड़ दिया। वो अपने को, जो उज्जैन के राजा थे वो अपने आप को विक्रमादित्य कहते थे और विक्रम संवत उसी के नाम पे संतावन ईसा पूर्व से स्टार्ट हुई है। ठीक है दोस्तों, ये आप लोग याद रखेंगे, विक्रम संवत विक्रमादित्य के नाम पे संतावन ईसा पूर्व से स्टार्ट हुई है। शकों पर उनकी विजय के उपलक्ष्य में इन्होंने अपना विक्रम संवत स्टार्ट करवाया था, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं हम वीडियो में आगे। हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है अब है रुद्रदामन। काफ़ी फेमस ये रूलर है, इसके बारे में आपने सुना होगा। चलिए अभी इसके बारे में जानते हैं। सबसे अधिक विख्यात शख्सियत रुद्रदामन प्रथम हुआ था। उज्जैन के शासकों में सबसे प्रसिद्ध शासक था ये। ठीक है, उज्जैन में अब तक जितने भी शासकों ने शासक किया था, शासन किया था, उनमें सबसे प्रसिद्ध था ये रुद्रदामन। इसके विजय की जानकारी जो है उसका प्रमुख स्रोत जूनागढ़ अभिलेख है। ठीक है, जो कि डेढ़ सौ ईस्वी में ये हमें प्राप्त हुआ। ठीक है, तो जूनागढ़ का अभिलेख जो है गुजरात जिले के गिरनार पर्वत पे ये प्राप्त हुआ है। ये ब्राह्मी लिपि में लिखा हुआ, संस्कृत भाषा में, बिल्कुल प्योर संस्कृत, उत्कृष्ट संस्कृत लैंग्वेज में लिखा हुआ है। अब तक प्राप्त अभिलेखों में सर्वाधिक प्राचीन भी है ये अभिलेख। ये जान ले आप, जूनागढ़ अभिलेख जो है ये अब तक जितने भी अभिलेख प्राप्त हुए इनमें सबसे पुराना ही है। इस अभिलेख में संस्कृत काव्य शैली का प्रा-, सबसे प्राचीनतम साक्ष्य भी प्राप्त होता है, ये भी जानने वाली बात है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ये जो रुद्रदामन था उसका शासनकाल न केवल सिंध में बल्कि कोंकण में, नर्मदा घाटी में, मालवा में, काठियावाड़ में और गुजरात के बड़े भाग पर भी फैला हुआ था। ये आप लोग जरूर ध्यान रखिए, बहुत ही बढ़िया रूलर था, बहुत ही प्रतापी राजा था ये। ठीक है, उसने स्वयं के कोष से काठियावाड़ के अर्ध शुष्क क्षेत्र, यानी काठियावाड़ का जो आधा सूखाग्रस्त जो इलाका होता है काठियावाड़ में, उसमें सुदर्शन झील, ठीक है, जो कि मौर्योत्तर काल में बना था सुदर्शन झील, उसका इसने दोबारा से इसको कंस्ट्रक्ट करवाया, जीर्णोद्धार इसने ही करवाया था, यह आप लोग ध्यान रखें, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है इसने चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में बने सुदर्शन झील का भी पुनर्निर्माण करवाया, ये आप लोग ध्यान रखें। तो रुद्रदामन जो है ये आप जान लें, ये सिर्फ एक राजा ही नहीं था, ये रुद्रदामन जो है ना, ये व्याकरण का प्रकांड विद्वान भी था, ठीक है। राजनीति में संगीत एवं तर्कशास्त्र का ये पंडित महारथी था, ये भी जान ले, बहुत ही प्रतापी राजा था ये, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। हमारा जो नेक्स्ट है वो है कुषाण वंश। अब ये हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट डायनेस्टी है कुषाण वंश, कुषाण डायनेस्टी <coughs> सॉरी। तो इस बार इसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, तो इस वंश के संस्थापक कौन थे? वो थे कुजुल कैडफिसेस। कुजुल कैडफिसेस ने कुषाण वंश की स्थापना की थी और इसने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? पुरुषपुर, यानी कि आज का पेशावर, पहले इसको पुरुषपुर कहा जाता था। चलिए, अब यहाँ पे कुछ हम, हमने एक छोटा सा ट्री बनाया है कुषाण वंश के रूलर्स का, ये हम लोग डिटेल में पढ़ लेते हैं। तो कुषाण वंश के संस्थापक थे विम कैडफिसेस। इनके बाद आए, सॉरी, हाँ, कुषाण वंश के जो संस्थापक थे वो थे कुजुल कैडफिसेस। इनके बाद आए विम कैडफिसेस, यानी कुजुल कैडफिसेस का बेटा विम कैडफिसेस आया। उसके बाद आया कनिष्क, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रूलर है कुषाण वंश में, ठीक है। उसके बाद वशिष्क आया, उसके बाद हुविष्क, उसके बाद कनिष्क सेकंड, वसुदेव फर्स्ट, उसके बाद कनिष्क थर्ड, ओके, और उसके बाद वसुदेव सेकंड। तो ये सारे रूलर बारी बारी आए। तो ये सारे जो हैं बेहद ही निकम्मे और नकारा रूलर थे ये लोग, इनके बारे में कुछ उतना खास पढ़ना नहीं है। हमें जो डिटेल में पढ़ना है वो पढ़ना है कनिष्क के बारे में। ये सबसे प्रतापी राजा रहा है कुषाण वंश का, तो हमें इसके बारे में डिटेल में पढ़ना है और इससे रिलेटेड हमें काफ़ी क्वेश्चंस भी आते हैं एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मथुरा में कुषाण के सिक्के, अभिलेख, संरचना और मूर्तियां मिली हैं। उनसे प्रकट होता है कि मथुरा भारत में कुषाण का सेकंड कैपिटल, द्वितीय राजधानी भी थी। ओके, तो फर्स्ट राजधानी कहाँ थी? वो पुरुषपुर, यानी कि पेशावर। ओके, आपने देखिए अभी यहाँ ऊपर में पढ़ा, फर्स्ट राजधानी पुरुषपुर, आज का पेशावर। और यहाँ पे जो कुछ हमें जो साक्ष्य मिले हैं हमारे आर्कियोलॉजिस्ट को, उसके हिसाब से मथुरा में जो है कुषाण के बहुत सारे सिक्के मिले और अभिलेख भी मिले हैं, जिससे हमारे आर्कियोलॉजिस्टों ने ये अनुमान लगाया है, हमारे बुक्स में भी ये दिया हुआ है एनसीईआरटी के, कि जिससे ये अनुमान लगाया जा सकता है और इनफ एविडेंस है जिससे हम बोल सकते हैं कि सेकेंड कैपिटल मथुरा थी। ठीक है, कुषाणों को सर्वाधिक ताम्र के सिक्के चलाने का श्रेय जाता है। ओके, कुषाणों ने सबसे ज़्यादा ताम्र के सिक्के चलाए हैं, ये आप लोग ध्यान रखेंगे दोस्तों।
चलिए तो आगे बात करते हैं। तो इस वंश की स्थापना की थी कुजूल कैडफिसेस ने 15 से पैंसठ ईस्वी तक इसका शासनकाल रहा था। तो भारत में सर्व, सर्वप्रथम यानी सबसे पहले कुजूल कैडफिसेस नामक एक कुषाण शासक जो है उसने आक्रमण किया पश्चिम उत्तर प्रदेश पर और उस पर अधिकार कर लिया। यह याद रखें आप लोग, जो कुजूल कैडफिसेस है ना, उसने सिर्फ तांबे के सिक्के चलवाए हैं। कुजूल कैडफिसेस ने सिर्फ तांबे के सिक्के चलवाए हैं, ठीक। उसने रोमन सिक्कों की नकल करके तांबे के सिक्के ढलवाए तथा कुजूल कैडफिसेस, मैं फिर से बता रहा हूँ, कुजूल कैडफिसेस ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप लोग कहीं नोट कर लें। अगर हमारा वीडियो देख रहे हैं आप जरूर नोट्स बनाएं। तो इसने जो है महाराजा धीराज की टाइटल धारण की, एग्जाम में बहुत बार पूछा भी गया है, ठीक। चलिए अब बात करते हैं हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट वो है विम कैडफिसेस के बारे में, ठीक। चलिए, कुजुल कैडफिसेस की मृत्यु के बाद विम कैडफिसेस सिंहासन पर बैठा। इसका सिंहा, इसका शासनकाल कब था? पैंसठ से अठहत्तर ईस्वी तक। ओके, चलिए, इसने सिंधु नदी पार करके तक्षशिला और पंजाब पर अधिकार कर लिया। यह भारत में कुषाण शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इसने ही, इसको ही माना जाता है कुषाण शक्ति का वास्तविक संस्थापक। इसने ही अपने साम्राज्य का विस्तार विस्तार सब कुछ किया था, ठीक है। चलिए, अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह भी है कि इसने जो सोने व तांबे के सिक्के चलाएं, उसके सिक्के पर एक और यूनानी लिपि तथा दूसरी ओर खरोष्ठी लिपि अंकित होती थी, ठीक है। इसके सिक्कों पर शिव की आकृति, नंदी, बैल और त्रिशूल अंकित हैं, ये आप लोग ध्यान रखें, जो कि ये प्रूफ है कि वो शैव धर्म में आस्था का रखता था, ठीक है। उसने महेश्वर की उपाधि धारण की थी। किसने? विम कैडफिसेस ने महेश्वर की उपाधि धारण की थी। ओके, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप लोग याद रखेंगे। भारत में सबसे पहले स्वर्ण सिक्के चलाने का श्रेय इसी को जाता है। विम कैडफिसेस ने ही भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के चलवाए हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत बार आया है कि भारत में सबसे पहले स्वर्ण के सिक्के किसने चलवाए, तो अगर कुषाण शासकों ने चलवाए तो आप सीधा कुषाण मार सकते हैं, अदरवाइज अगर कुषाण शासकों में भी नाम हो विम कैडफिसेस, ओके, और उसके बाद कुजूल कैडफिसेस या कनिष्क, तो उसमें विम कैडफिसेस राइट होगा। कुजूल कैडफिसेस ने चांदी के सिक्के, तांबे के सिक्के चलवाए थे, विम कैडफिसेस ने सोने के चलवाए, और कनिष्क ने फिर अपने रीजन में हम आगे पढ़ेंगे और क्या-क्या किया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए तो अब हम बात करेंगे कनिष्क के बारे में। इसका शासनकाल था 78 से 102 ईस्वी तक। ओके, चलिए तो कनिष्क के नाम का मतलब होता है कनिष्ठिका, यानी कि छोटी उंगली। हमारे हाथ में जो सबसे लास्ट वाली छोटी उंगली होती है ना, कनिष्ठिका, उसका मतलब, कनिष्क का मतलब वही उंगली का बारे में ये बात होता है। चलिए नेक्स्ट हमारा है कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध संप्रदाय जो है दो भाग में बट गया। इन्हीं के शासनकाल में दो भाग में बौद्ध संप्रदाय बटा था, हीनयान और महायान। ओके, कनिष्क ने चौथा बौद्ध सम्मेलन भी बुलवाया था, ये आप लोग याद रखें। कहाँ बुलवाया था? कुंडलवन में, ठीक, बहत्तर एडी में इसने कुंडलवन में चौथा बौद्ध सम्मेलन इसने बुलवाया था। चलिए, कनिष्क ने जो सोने के सिक्के चलाए वो भारतीय कला में, कला से प्रभावित हैं। ये पहला भारतीय राजा था जिसने भारतीय कला से प्रभावित होकर सिक्के चलवाए थे। ये भी आप लोग ध्यान रखें, ये फ़र्स्ट किंग था जो कि इंडियन कल्चर के हिसाब से इसने सोने के सिक्के अपने चलवाए। ठीक है, ये ध्यान रखने। चलिए तो कनिष्क के बारे में कुछ और भी डिटेल्स जान लें। कनिष्क ने कश्मीर में कनिष्कपुर तथा तक्षशिला के सिरकप में एक नए नए सिटीज़ बनवाए। ठीक है, कनिष्क सर्वाधिक विख्यात कुषाण शासक भी है, ये आप लोग ध्यान रखें। इतिहास में दो कारणों से उसका नाम सबसे ज़्यादा फ़ेमस है। क्या है वो? पहला, उसने अठहत्तर ईस्वी में एक संवत चलवाया, ठीक है, इसमें अभी बात करेंगे, जो कि शक संवत कहलाया, ठीक है। और दूसरा, उसने बौद्ध धर्म का मुक्त हृदय से संपोदन व संरक्षण किया। संपोदन दैट मीन्स उसका प्रचार प्रसार इसने करवाया। तो या ये दोस्तों आप लोग ध्यान रखें कि इस दो कारण क्या थे इसके फ़ेमस होने का। एक तो पहला उसने एक संवत चलवाया जो कि विश्वविख्यात हुआ, और उसने सेकंड बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करवाया, उसको संरक्षित किया, ठीक है। कनिष्क जो है वो महायान संप्रदाय का अनुयायी था, ओके। हीनयान और महायान दो संप्रदाय बट गए थे ना, तो उसमें महायान संप्रदाय का अनुयायी कनिष्क था। अब याद रखेंगे, जब ये संप्रदाय बटा तो हीनयान जो थे ये पहले के जैसे ही, जैसा बौद्ध धर्म में जो इनका जो जीवन होता था, आचरण होता था, बिल्कुल भिक्षुओं के जैसे न आधा नग्न अवस्था में और बिल्कुल साधु के जैसे जीवन व्यतीत करना। और जब महायान संप्रदाय बना तो ये लोग फिर अच्छे अच्छे कपड़े पहनना, मांस मदिरा खाना, इसका सेवन करना, ये इस संप्रदाय में होने लगा, ठीक है। तो ये दो संप्रदाय बन गए जो कि बाद में हीनयान महायान कहलाए, और कनिष्क महायान का अनुयायी था, ठीक है। कनिष्क के शासनकाल में ही बुद्ध की मूर्ति पूजा स्टार्ट हुई थी, आप लोग ध्यान रखें, बहुत बार ये क्वेश्चन आया है। <coughs> सॉरी, अठहत्तर एडी में अपने राज तिलक के रूप में कनिष्क ने शक संवत चलवाया था। अभी जो हमने बात की, एक तो इस वजह से भी ये फ़ेमस है, इसने अपने राज तिलक के रूप में शक संवत चलवाया। आप देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, 12 मार्च 1957 को इसे राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में घोषित किया गया। भारत सरकार ने इसे राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में घोषित किया 12 मार्च 1957 को, और 1 अप्रैल से 1 अप्रैल से ये जो है इम्प्लीमेंट भी हो गया। ओके, इस पे हमारी सारे कामकाज होने लगी, ठीक है। अब यहाँ देखिए कुछ और बात कर लेते हैं कनिष्क के बारे में। तो कनिष्क का जो चीन के साथ साथ पान चाओ से युद्ध हुआ, जिसमें वो पहले हार गया था, ये आप लोग ध्यान रखें, लेकिन बाद में वो उसको बुरी तरह से हराया और विजयी हुआ। कनिष्क जो है पार्श्व के सलाह पर बौद्ध की चतुर्थ संगीति पार्श्वनाथ, जो कि बौद्ध धर्म बहुत बड़े बौद्ध भिक्षु थे, उनके सलाह पर फोर्थ वो जो है कश्मीर में, कश्मीर कुंडलवन में, कुंडलवन बिहार में इसने चौथी बौद्ध संगीति बुलाई। उसके अध्यक्षता वसुमित्र तथा उसके उपाध्यक्ष अश्वघोष थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग नोट करें, बहुत बार एग्जाम में ये आया है। चौथी बौद्ध संगीति कहाँ हुई, उसके अध्यक्ष कौन थे, उपाध्यक्ष कौन थे और किसके शासनकाल में हुआ। तो शासनकाल में हुआ था कनिष्क के। चौथा बौद्ध संगीति कश्मीर के कुंडलवन में, उसके अध्यक्ष वसुमित्र और उपाध्यक्ष अश्वघोष। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं, और अश्वघोष ने जो है बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय को अंतिम रूप दिया था। ठीक है, अश्वघोष ने ही बौद्ध यान, बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय को इन्होंने ही अंतिम रूप दिया था। कनिष्क कला और संस्कृति साहित्य का भी महान संरक्षक था। उसके काल, काल में कला संस्कृति ये सब भी बहुत विकसित हुए हैं। कनिष्क की राज्य सभा अनेक योग विद्वानों से सुशोभित थी। इसमें पार्श्व, वसुमित्र, अश्वघोष जैसे बौद्ध दार्शनिक थे। ये आप लोग ध्यान रखें। ठीक है, नागार्जुन जैसे प्रकांड पंडित तथा चरक जैसे चिकित्सक कनिष्क की राज्यसभा से संबंधित थे। कनिष्क का पुरोहित संरक्षक था। अब चलिए, अब हमने इतना डिटेल तो थोड़ा बहुत बात कर लिया। अब हम बात करते हैं जो इसके, जो इसके शासनकाल में जो ये थे, जो बौद्ध विद्वान थे, इसके दरबार में जो विद्वान लोग थे, उनके बारे में कुछ हम लोग डिटेल में बातें कर लें। तो कनिष्क के दरबार के जो विद्वान थे वो थे पहले वसुमित्र। ठीक है, तो वसुमित्र जो थे ये कनिष्क के दरबार में बौद्ध विद्वान थे ये। ओके, अब बात करते हैं अश्वघोष की। तो अश्वघोष जो है ये भी बौद्ध विद्वान थे और इन्होंने है बुद्ध चरित्रम नाम की एक ग्रंथ यानी एक किताब की इन्होंने रचना की, जो कि जिसकी भाषा थी संस्कृत। ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखें, बुद्ध चरित्रम जो है इसकी भाषा संस्कृत थी। चलिए, थर्ड जो थे बुद्ध घोष, ये भी बुद्ध विद्वान थे। ठीक है ना। अब फोर्थ जो आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन है नागार्जुन। तो नागार्जुन जो हैं वो कनिष्क के समकालीन थे, ये कनिष्क के बराबर थे। इन्होंने शून्यवाद का सिद्धांत दिया था, यानी दुनिया को जीरो का इन्होंने ही सिद्धांत दिया, और या फिर इंग्लिश में इसको माध्यम, सॉरी, या फिर इसको माध्यमिक मार्ग भी कहा जाता है शून्यवाद को। ठीक है, इन्हें भारत का आइंस्टाइन भी कहा जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आप लोग ध्यान रखें। नागार्जुन को भारत का आइंस्टाइन भी कहा जाता है और जो है इनका जो सिद्धांत है वो आइंस्टाइन के बराबर ही माना जाता है। चलिए नेक्स्ट जो हमारा है वो है चरक। इन्हें फादर ऑफ आयुर्वेदा भी कहा जाता है, आयुर्वेदा के पिता के रूप में भी इन्हें जाना जाता है। और इन्होंने एक किताब लिखी बहुत ही फेमस, जिसको चरक संहिता के नाम से जाना जाता है। ठीक है, वैसे मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये फादर ऑफ आयुर्वेदा है। और अगर कहीं बात हो फादर ऑफ मेडिसिन तो वो हैं हिपोक्रेट्स, जो कि ग्रीस के थे। कौन? हिपोक्रेट्स, ये हैं fire of father of medicine, ये ग्रीस के थे। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, हमारे नेक्स्ट हैं सुश्रुत। तो सुश्रुत जो है ये शल्य चिकित्सा का जनक इनको कहा जाता है। ये भी कनिष्क के दरबार से संबंधित थे और ये बहुत ही फेमस एक उनके दरबारी थे सुश्रुत। इन्हों इन्हें शल्य चिकित्सा का जनक यानी कि फादर ऑफ सर्जरी। दुनिया में, मैं फिर से ये बात बोल रहा हूँ, दुनिया में पूरे वर्ल्ड में सबसे पहला किसी ने अगर सर्जरी किया था तो वो थे सुश्रुत। अब इसका सबूत भी हमें मिलता है, कहाँ से मिलता है? तो इनके औजारों का जिक्र अल-बरूनी ने अपनी किताब में, जिसका नाम है तहकीक हिंद, उसमें अल-बरूनी ने जब भारत भ्रमण के लिए वो आया था तो उसने इनके औजारों का भी जिक्र किया है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स है तहकीक हिंद अल-बरूनी का लिखा हुआ किताब, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मूर्ति निर्माण की भी शैलियाँ कनिष्क के शासनकाल में डेवलप हुई। वो दो शैलियों में डेवलप हुई, एक है गांधार शैली और सेकंड है मथुरा शैली यानी मथुरा कला। तो गांधार कला में क्या होती थी, इस कला में मूर्ति कला जो है वो काले पत्थर पे बनाई जाती थी, ठीक है। उसके बाद इस कला में मूर्तियाँ जो है ये तक्षशिला में ही खासकर इस, ये कला की मूर्तियाँ बनती थी। अब इस कला में जो है वो इंडो यूनानी कला का जो है ना कुछ इसमें प्रभाव दिखता था, कुछ छाप दिखती थी इसकी। और इस कला में बुद्ध की मूर्तियाँ जो बनती थी ना वो याद रखें वो हमेशा स्टैंडिंग पोजीशन में यानी खड़ी प्रतिमा बनती थी। एक तो बुद्ध की मूर्तियाँ ही बनती थी और वो स्टैंडिंग पोजीशन में, किसमें? गांधार कला में बुद्ध की मूर्तियाँ जितनी भी बनी हैं, जितनी बनती थी वो सारी की सारी स्टैंडिंग पोजीशन में खड़ी प्रतिमा होती थी, ठीक। चलिए मथुरा कला की बात कर लेते हैं। तो मथुरा कला जो है ये कला लाल बलुआ पत्थर से बनती थी, इसमें जो प्रतिमाएं बनती थी वो लाल बलुआ पत्थर से बनती थी। इस कला में प्रतिमा मथुरा में बनती थी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान रखेंगे, मथुरा में ही बनती थी। इस कला जो है ये कला प्रभावित थी यूनानी रूस कला से, यूना सॉरी यूनानी रोम कला से, ओके, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आ, ये थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक है। इन इसमें जो बुद्ध की प्रतिमाएं बनती थी वो सिटिंग पोजीशन बनती थी, बैठी हुई प्रतिमा बनती थी, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। बुद्ध की प्रतिमा जो बनती थी मथुरा कला में वो सारी की सारी सिटिंग पोजीशन में बनती थी बुद्ध की मूर्ताएं मूर्तियां, ठीक है। और ये आप लोग ध्यान रखें, बुद्ध की सबसे ज़्यादा मूर्ति जो दुनिया में आज तक बनी है और मिली है वो बनी है मथुरा कला में ही, यानी कि सिटिंग पोजीशन में ही मिली है, ठीक है। अब या अब आगे बढ़ते हैं। भारत में महात्मा बुद्ध की सबसे पहले मूर्ति पूजा गांधार शैली से ही स्टार्ट हुई थी, ओके, यानी कि स्टैंडिंग पोजीशन से, गांधार शैली से ही, यानी कि खड़ी प्रतिमा के रूप में ही बुद्ध की मूर्ति की सबसे पहली पूजा स्टार्ट हुई थी। अब यहाँ ध्यान दें, कनिष्क जो है इसको सोने, इस, इसने जो सोने के सिक्के जो बनवाए उसको स्वर्ण कहा गया है। कनिष्क के सोने के सिक्कों को स्वर्ण कहा गया है, ठीक है। आप देखें कनिष्क के काल में जो है रेशम व्यापार चाइना के साथ प्रारंभ हुआ, स्पेलिंग मिस्टेक, ठीक है, जो कि नाथुला दर्रे से होके भारत में ही आता था, जिसे सिल्क रूट कहा जाता था। सिल्क रूट, सिल्क रूट के बारे में आपने बहुत बारी सुना होगा, तो ये यही था सिल्क रूट। ओके, चलिए चलिए इसके बारे में कुछ और आगे डिटेल में बात कर लें। तो कुषाण ने रेशम के उस प्रख्यात मार्ग पर काबू कर लिया, नियंत्रण कर लिया, जो कि चीन से प्रारंभ होकर कुषाण साम्राज्य में शामिल मध्य एशिया एवं अफगानिस्तान से गुजरते हुए ईरान तक जाता था। ठीक है दोस्तों, ये आप लोग ध्यान रखें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये मार्ग जो है वो पूर्वी भूमध्यसागरीय अंचल में रोमान साम्राज्य के अधीन पश्चिम एशिया में भी जाता था। तो इसलिए ये जो है ना, ये रेशम मार्ग कुषाणों की आय का सबसे बड़ा स्रोत भी था इसीलिए, तथा वे इस मार्ग पर व्यापारियों से चुंगी लेते थे, टैक्सेस लेते थे, जिस कारण से ये विशाल साम्राज्य जो है इतना समृद्ध हो पाया। अब भारत में व्यापार पैमाने पर सोने के सिक्के चलाने वाले प्रथम शासक कुषाण ही थे। ठीक है, व्यापक पैमाने पर कुषाण शासकों ने ही भारत में सोने के सिक्के चलवाए थे। चलिए बढ़ते हैं हम आगे। हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है कनिष्क जो है, ठीक है, कनिष्क ने कश्मीर में कनिष्का शहर बसाया था। ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसने शहर कहाँ बसाया था? कश्मीर में, जिसका नाम था कनिष्कापुर। ओके, और इसे दूसरा अशोक भी कहा गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ये छोटा सा लाइन है, ये आप लोग समझ जाएं। इसे दूसरा सेकंड अशोक क्यों कहा गया है? क्योंकि इसने बौद्ध धर्म का अशोक के जैसे व्यापक रूप से प्रचार प्रसार करवाया था और इसको संरक्षण भी दिया था। ओके, इसलिए इसको सेकंड अशोक भी कहा जाता है। और फिर आखिरकार 102 एडी में कनिष्क की जो है वो मृत्यु हो गई। कब हुई? 102 एडी में। उसके बाद इसके उत्तराधिकारी आए वशिष्ठ। ये काफ़ी ही कमज़ोर उत्तराधिकारी था, इसका शासनकाल ज़्यादा टाइम तक रहा नहीं। फिर इसकी बाद में इसकी मृत्यु हो गई और फिर उसके बाद गुप्त शासकों का जो है शासन स्टार्ट हो गया। तो हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर होगा वो गुप्त शासकों के बारे में ही होगा। तो हम आगे नेक्स्ट चैप्टर, जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होगा, उसमें हम गुप्त शासकों के बारे में बात करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करें, वीडियो पर कमेंट भी जरूर करें। Okay, thank you, take care and God bless you all. Bye bye.